Hello Everyone Aaj ke is video में हम बात करने वाले हैं Zen Retard Tablet के बारे में, जो कि इस मेडिसिन का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा एंजाइटी डिसऑर्डर, इसके अलावा एपिलेप्सी के पर्पज़ में मिर्गी की जो शिकायत होती है उन सभी कंडीशनों में इस मेडिसिन को बहुत ज़्यादा दिया जाता है। इसके साथ ही साथ और भी काफ़ी तरह के यूज़ हैं इसके। तो आज के इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं Zen Retard Tablet के बारे में। इसमें कॉम्बिनेशन क्या है, कौन कौन से पर्पज़ों में यूज़ किया जाता है, क्या डोज है, साइड इफेक्ट, किसे नहीं लेना है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं Zen Retard Tablet, जो कि 10 टैबलेट की पैकिंग होती है, इंटास कंपनी की बनाई हुई मेडिसिन होती है, 50 से 60 रुपए की प्राइस में बहुत ही आसानी से मिल जाता है। इसमें एक ही कॉम्बिनेशन है कार्बामाजेपाइन। कार्बामाजेपाइन जो कि एक तरीके का anti convulsant, anti epileptic drugs के क्लास से बिलोंग करने वाली है मेडिसिन है। कार्बामाजेपाइन का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा सीजियोर, दौरे पड़ने की शिकायत होती है, दौरे कई प्रकार के होते हैं तो उन सभी कंडीशनों में इसे दिया जाता है। एपिलेप्सी जो कि मिर्गी की शिकायत होती है तो उन सभी कंडीशनों में भी इसे इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है। इसके अलावा डायबिटिक न्यूरो नर्व पेन होती है, डायबिटीज़ के पेन पेशेंट्स में नसों में कमजोरी होता है, नसों में दर्द होती है, चुभन जैसा महसूस होता है, तो उन सभी कंडीशनों में भी इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा एंजाइटी डिसऑर्डर में इस्तेमाल किया जाता है। बहुत ज़्यादा चिंता की समय समस्या होती है, बहुत ज़्यादा सोचते हैं, बुरे विचार आते हैं। बाइपोलर डिसऑर्डर होता है जिसमें पेशेंट लंबे समय तक उदास रहता है, किसी भी चीज़ों में रुचि नहीं होती है, देर रात तक जगे रहने की समस्या होती है। इसके अलावा पैनिक अटैक की समस्या होती है, तो उन सभी कंडीशनों में Carbamazepine Tablet का इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है। यह एक तरीके का शेड्यूल एच ड्रग्स है जो कि डॉक्टर की रेख देख और डॉक्टर के सलाह के बाद ही इस्तेमाल करना चाहिए। यह मेडिसिन डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के अनुसार और भी काफ़ी तरीके की प्रॉब्लम्स में इसे प्रिस्क्राइब करते हैं। पेशेंट की क्या कंडीशन है उस हिसाब से इसको प्रिस्क्राइब किया जाता है। तो यह मेडिसिन डॉक्टर की रेख देख में इस्तेमाल करें। इसका डोज का कंफर्मेशन भी डॉक्टर की रेख देख में ही करें, क्योंकि यह डिपेंड करता है कि आपकी हेल्थ की कंडीशन क्या है और आप इस मेडिसिन को किस पर्पज़ में ले रहे हैं, आपकी एज क्या है और आपकी प्रॉब्लम की क्या स्टेज है, उस हिसाब से इसका डोज कंफर्म होता है। साइड इफेक्ट की बात करें तो अगर आपको सूट नहीं करता है तो वॉमिटिंग हो सकती है, सर में दर्द, हाथ पैरों से बहुत ज़्यादा पसीना आना, भूख न लगना, चेहरे पे सूजन हो जाना, त्वचा में लालीपन आ जाना, इस तरीके के आपको साइड इफेक्ट हो सकते हैं। किसे नहीं लेना है, pregnant lady, breast feeding mother, किसी प्रकार की आपकी छोटी से छोटी बीमारी में अगर आपको कोई दवा चल रही है या आप किसी प्रकार के मरीज हैं तो उन सभी कंडीशनों में डॉक्टर को ज़रूर बताएं, उसके बाद ही आप इस मेडिसिन का इस्तेमाल करें, विदाउट सलाह के आप इसे इस्तेमाल ना करें। तो यही था Zen Retard Tablet के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो या जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.